शार्क से जुड़े चौंका देने वाले तथ्य। मोजेस सोल एक ऐसी दुर्लभ मछली है, जिसे शार्क नहीं खा पाती। यह मछली अपने शरीर से कुछ ऐसे केमिकल छोड़ती है, जिससे शार्क को दूर भागना पड़ता है। वैज्ञानिकों के द्वारा इस केमिकल पर शोध किया जा रहा है, ताकि इस केमिकल का उपयोग कर मानव शार्क के हमले से बच सके। हाल ही में वैज्ञानिकों ने शार्क की एक नई प्रजाति को खोजा जिसकी लंबाई मात्र साढ़े पाँच इंच है। एप्टली नामक इस अमेरिकन पॉकेट शार्क न केवल बौनी है, बल्कि ये अंधेरे में भी चमकती है। वैज्ञानिकों के अनुसार शार्क कलर ब्लाइंड होती है। वैसे शार्क महासागरों में रहती है, लेकिन कुछ ऐसी भी शार्क है जो ताज़े पानी की झीलों और नदियों में भी रहती है। बुल शार्क्स उष्णकटिबंधीय नदियों में पाई जाती है और खारे और ताज़े पानी दोनों में रह सकती है। रिवर शार्क्स दक्षिण एशिया, न्यू गिनी और ऑस्ट्रेलिया के क्षेत्रों में नदियों में पाई जाती है। शार्क को बहुत कम कैंसर की संभावना होती है, इसलिए वैज्ञानिक कैंसर के इलाज की खोज के लिए शार्कों का गहन अध्ययन कर रहे हैं। शार्क साफ पानी में इंसानों से 10 गुना बेहतर देख सकती है। शार्क की 10 परसेंट ऐसी प्रजातियाँ हैं जो अंधेरे में चमकती है। इसे निंजा लैंटर्न शार्क कहा जाता है। इनमें प्रकाश छोड़ने वाला एक अंग होता है जिसे फोटोस्फेयर कहते हैं। ग्रेट व्हाइट शार्क एक वर्ष में औसतन 11 टन खाना खा लेती है, लेकिन भोजन न मिलने की स्थिति में भी यह तीन महीने तक बिना खाए जीवित रह सकती है। अधिकांश मादा शार्क की प्रजनन के समय भूख कम हो जाती है। ऐसा इसलिए होता है ताकि वे भूख के कारण अपने ही बच्चों को ना खा जाएं। करीब दो तिहाई शार्क हमले छह फीट कम गहराई वाले पानी में होते हैं। शार्क की अन्य प्रजातियों के विपरीत ग्रेट व्हाइट्स का रक्त गर्म होता है। ग्रेट व्हाइट्स शार्क के शरीर का तापमान स्थिर नहीं रहता, लेकिन इसे तापमान को नियंत्रित करने में सक्षम होने के लिए बहुत अधिक मांस खाने की आवश्यकता होती है। अब तक का सबसे बड़ा शार्क विशाल मेगालोडन था जिसकी लंबाई 50 फीट थी। हालाँकि ये भयानक शार्क 16 मिलियन वर्षों से विलुप्त है। कुछ वैज्ञानिकों का सुझाव रहता है कि मासिक धर्म के दौरान महिलाओं को समुद्र के पानी से दूर रहना चाहिए क्योंकि शार्क रक्त की महक से खींची चली आती है। शार्क की 400 से अधिक प्रजातियाँ हैं जिन्हें आठ ग्रुप में विभक्त किया गया है। इनमें से केवल 30 प्रजातियाँ मनुष्य पर हमला करने के लिए जानी जाती है, जिनमें से great white, tiger, bull, mako और हैमर्ड शार्क प्रमुख है।
अधिकतर शार्क किसी को नुकसान नहीं पहुंचती है। शार्क के हमलों से ज्यादा मौतें मनुष्य मधुमक्खी के काटने और आकाशीय बिजली गिरने से होते हैं। हैमरहेड शार्क्स का सिर जन्म के समय बहुत कोमल होता है ताकि मां के बर्थ कैनाल में फंसे नहीं। शार्क के कान सिर के बाहर न होकर सिर के अंदर स्थित होते हैं। अब तक की सबसे बड़ी मछली ग्रेट व्हाइट शार्क को रॉड और रील से पकड़ा गया था। इसका वजन दो पाउंड और लंबाई 17 फीट थी। 2012 में जर्नल ऑफ स्ट्रक्चरल बायोलॉजी में प्रकाशित रिपोर्ट के अनुसार shark, tiger shark, mako shark के दांत फ्लोरोपटाइट्स नामक केमिकल से निर्मित होते हैं। इस केमिकल के कारण इनके दांतों में कभी कैविटी नहीं होती, न ही ये खराब होते हैं। मादा शार्क की चमड़ी नर शार्क की चमड़ी से ज्यादा मोटी होती है, क्योंकि संभोग के समय नर शार्क मादा शार्क को काटते रहते हैं। शार्क जब अपने शिकार को काटती है तो उसके शरीर में बहुत अंदर तक कठोरता से अपने दांत गड़ा देती है, इसलिए उसके बहुत से दांत टूटकर शिकार के शरीर में ही रह जाते हैं। शार्क अपने जीवन काल में 4000 दांत इसी तरह निकाल देती है। डॉट शार्क जब अपने शिकार को काटती है तो उसके शरीर में बहुत अंदर तक कठोरता से अपने दांत गड़ा देती है, इसलिए उसके बहुत से दांत टूटकर शिकार के शरीर में ही रह जाते हैं। शार्क अपने जीवन काल में 4000 दांत इसी तरह निकाल देती है। ब्लू शार्क एक बार में 135 बच्चों को जन्म दे सकती है। शार्क के नाक, आंख और मुंह के पास छोटे काले धब्बे होते हैं। ये धब्बे एक विशेष इलेक्ट्रोरिसेप्टर ऑर्गन्स है जो शार्क को समुद्र के भीतर विद्युत चुंबकीय क्षेत्र और तापमान परिवर्तन का अनुमान लगाने में मदद करते हैं। शार्क की याददाश्त बहुत अच्छी होती है। ये अपने बच्चों को उसी स्थान पर जन्म देती है जहां इसका खुद का जन्म हुआ होता है। सफेद शार्क एक बार में एक या दो बच्चों को जन्म देती है। इसके बच्चे को पप्स कहते हैं। जन्म के समय पप्स की लंबाई पाँच फीट होती है। ग्रीनलैंड में एक ऐसी शार्क पाई जाती है जो पोलर बियर को भी खा सकती है। यह शार्क 200 वर्ष तक जीवित रह सकती है। ग्रेट व्हाइट शार्क का बाइट फोर्स लगभग 4000 साय होता है, जो बाघ या शेर के बाइट फोर्स 1000 साय से चार गुना अधिक है। इंसानों का बाइट फोर्स 150 से 200 साय होता है। शार्क की एक नई प्रजाति शाई शार्क खतरनाक नहीं होती। ये अपना अधिकांश समय आराम से गुजारती है।
शार्क को मानव का स्वाद पसंद नहीं होता है। वे मानव को काटती है, इतने में ही मानव मौत हो जाती है। खाती नहीं है और यूं ही छोड़कर चली जाती है। दोस्तों, उम्मीद है कि आपको हमारी यह post shocking facts about shark post पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी यह पोस्ट पसंद आई है तो आप इसे अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करें और हमें सब्सक्राइब कर ले ताकि आपको हमारी लेटेस्ट पोस्ट की अपडेट्स मिलती रहे। धन्यवाद।